नमस्कार बहुत स्वागत है आपका इस्पेशल रिपोर्ट में मैं हो रिनू नेतन्याहों को इरान से एक बहुत बड़ा जटका लगा है इरान में रहने वाले यहूदी अब इसराइल से लड़ने को तयार हैं दुनिया में बहुत कम लोग जानते होंगे कि इसराइल के आबादी इरान में रहती है और यहां एक यहूदी सांसत भी है अब इरान की इसी यहूदी सांसत ने इसराइल के प्रधान मंतरी नेतन्याहों को धंकी दी है और कहा है कि अगर इरान पर हमला करने की कोशिश की तो इसराइल का वजूद ही मिटे जाएगा इसराइल को मिचा देगा इरान का यहूदी लड़ा का 1 अक्टूबर 2024 को 2000 बलिस्टिक मिसाइलों से हमला करने वाला इरान क्या इसराइल पर फिर भैंकर हमले करने जा रहा है ऐसे दावे क्यों किये जा रहे हैं कि इरान के सवर्थन में यहूदीयों का एक वर्ग इसराइल का वजूद मिटानी की तैयारी में जूट गया है क्या वाकई इरान के सुप्रेम लिडर अली खामनई के पास यहूदी ब्रिगेड है जो इसराइल का वजूद मिटा सकती है यह दावे और कयास इसलिए लगाए जा रहे हैं क्योंकि इरान में एक यहूदी सांसद ने ऐसा बयान दिया है जिसने प्रधान मंतरी नेतनियाहू के साथ साथ रक्षा मंतरी योग गैलन्ट और इसराइल के टॉप कमांडों के होश उड़ा दिये हैं इरान के इस इहुदी सांसद के नाम हुमायू सामेह या नजवाबादी है जिसने प्रेस टीवि पर बहुत बड़ावा कर दिया है खामने इकी यहुदी बिगेड नेतनियाहू से लेगी बदला एरान में एक यहुदी सांसद हिमायू सामेह या नजभाबादी ने इसराइली प्रधानमंत्री वे नियामिन नेतनियाहू को धमकी देते हुए एक अक्टूबर को मिसाइल हमले के जबाब में अगर अश्रिया देश एरान पर इसराइल हमला करता है तो यह नेतनियाहू सरकार के मुर्खता थाबित करने वाला ख़दम साबित होगा यहुदी सांसद हुमाईू ने नेतनियाहु सरकार को चेतावनी देते हुए प्रेस टीवी पर कहा है कि इसराइल को एक बार फिर से एरान नया हमला करके चौका सकता है हुमाईू नस्वाबादी ने यहां तक दावा किया है कि इसराइल के वज़े से पूरे पर्श्रिम एश्रिया में चौतरफा युद्ध शुरू हो सकता है कई लोगों के दिमाग में सवाल कौद रहा होगा कि इरान में यहुदी कहां से आगे हैं और यहुदियों के कट्टर दुश्मन माने जाने वाले इरान का साथ यहुदी क्यों देंगी हम आपको एक चौकाने वाला आकड़ा दिखाते हैं जो साबित करता है कि इरान में मौजूद यहुदी पूरी तरह से इरान के सुप्रेमिलिटर अली खामनेई के वफादार हैं वो जितनी मुहबत अली खामनेई से करते हैं उससे कहीं जादा नफरत इरान के यहुदी नेतनियाहू और इसराइल से करते हैं जरा देखिए इस वक्त इरान में कितने यहुदी रह रहे हैं साल 2020 में जारी हुए आकड़ों के मुताबिक इरान में इस वक्त 9200 से जदा यहुदी रहते हैं पश्रमय ओषिया में असराइल के बाथ सब से जदा यहुदी इरान में ही रहते हैं 1948 तक एरान में येक प्लाक यहूदी रहा करते थे लेकिन बढ़े हालातों की वजह से अब एरान में 9200 यहूदी बचे हैं एरान में रहने वाले यहूदीों को एरान का वफ़ादार माना चाता है इसलिए इरान के यहुदी सांसद हुमाईू सामेह याह नजफाबादी दावा कर रहे ही कि इरान को इसराइल नहीं हरा पाएगा इरान का खुरम चैनेंज जी हाँ इरान की चौती पेड़ी की खुरम शेहर मिसाइल के आने के बाद से ही इरान का confidence हाई है इरान की हाइपर सोनिक मिसाइल की ताकट भी बीजोड है जिसके आगे कभी-कभी आईरेड डूम भी नाकाम हो जाता है खामनेई का खुर्म चैलेंज इरान को हराने वाला पैदा नहीं हुआ एक अक्टूबर को इसराइल पर मिसालों की बारिश करने वाले खामनेई भी अब आर पार की जंग करने को आमादा हो चुके हैं मिडलिस्ट के दावों के मताबिक इरान को लग रहा है कि अगर इसराइल पर जल्दी ही दोबारा अचैक नहीं किया तो इसराइल इरानी सेना के टॉप कमांडर और नेताओं को भी उसी तरह से टारगेट किलिक कर सकता है जैसे हमास और हिजबुल्ला के धाकड नेताओं और कमांडरो को मारा गया है इसलिए इरान ने अपनी मिसाइल ताकत के अदम पर इसराइल पर भायंकर हमले की तैयारी पूरी कर ली है खास तोर से हाइपरसोनिक मिसाइलों से एरान इसराइल पर कभी भी दोबारा हमला कर सकता है अब आप जरा ये जान लिजे खामनई मिसाइलों से ही इसराइल पर हमला करने पर क्यों उतारू है इरान का जरा ये वीडियो देखिए इस वीडियो के बारे में इरान का दावा है कि ये सुरंग बंकर जमीन से 500 मीटर की गहराई में एक पहाडी के नीचे मौझूद है इस सुरंग बंकर में इरान के F-4 फैंटम जेट से लेकर क्रूज, बलिस्टिक और हाईपरसोनिक मिसाईलों को साफ देखा जा सकता है इस वीडियो में ये भी दिखाया गया है कि इरान की मिसाईलें जबरदस्ट हमला करने जा रही हैं इरान की ये मिसाईलें हर तरफ से लाँच हो रही है Center for Static and International Studies यानी CSIS में मिसाईल Threat Project की 2021 की रिपोर्ट के मताबिक इरान के पास हजारों बलिस्टिक और क्रूज मिसाईलें हैं जिनकी रेंज अलग अलग है इसी साल अप्रैल 2024 में इसराइल पर किये गए इरान के पहले हमले के बाद इरानी नियूज आउटलिट ISNA और दे इरान प्रेमियर के जरिये इरान की मिसाईल श्रम्ता के बारे में जानकारी दी थी जिसमें इरान के ऐसी नौ मिसाईलों को दिखाया गया था जो इसराइल को पूरी तरह से तबाह कर सकती हैं और इरान ने ऐसा करके भी दिखा दिया है हम आपको बता दियें कि अमेरिकी वायू सेना के जरनल कैनेथ मेकेंजी ने 2023 में कॉमरिस को बताया था कि एरान के पास 3000 से ज़्यादा बलिस्टिक मिसाईले हैं ये रिपोर्ट 2,5 साल पहले की है अब तो और भी ज़्यादा बलिस्टिक मिसाईले एरान के पास हो सकती है कुछ रिपोर्ट में तो यहां तक दावा किया गया है कि एरान के पास दो लाग से जादा मिसाइले हैं जो इसराइल को आसानी से तबाह कर सकती है एरान की सबसे नए मिसाइलों में मिडियम रिंज की बलिस्टिक मिसाइल खुरम शहर ने इसराइल के होश उड़ा दिये हैं एरान के खुरम शहर के नाम पर बनी खुरम शहर मिसाइल के रिंज दो हजार किलो मिटर है खुरम शहर मिसाइल की स्पीड 9,878 किलो मिटर प्रती घंटे से 19,756 किलो मिटर प्रती घंटे के बीच है जो इसराइल पर बहुत भारी सावित हो सकती है वहें शहाब 3 मिसाइल की रेंज 1300 किलो मिटर है जो 8,640 किलो मिटर की रफतार से हमला करती है जबके शहाब चार की रेंज 2,000 κιलो मीटर जो 2,50 से तीन गुणा रफटार से हमला करती है इमाद की रेंज 1,700 किलो मीटर है इसके स्पीड का खुलासा नहीं किया गया है जबकि एरान के हाइपोसोनिक मिसाइल फता मिसाइल के अधिक्तम स्पीड 16,000 किलो मीटर प्रती घंटे होती है ये मिसाइल हाइपोसोनिक गती से उडान भरती है फता मिसाइल साउंड की चाल से पांच गुना तेज रफतार से उडान भरती है इसके अलावा इरान की इमाद और गदर मिसाइल ने इसराइल पर पहले चरण का हमला करके इसराइल को चौका दिया था वही इरान के खाइबर शेकर ने इसराइल के तीन सेन अड़ो को एक अक्टूबर के दिन जबरदस्त नुकसान पहुँचाया था वही इरान के हज कासिम मिसाइल भी इसराइल के ताबूत में आखरे किल ठोक सकती है हज कासिम के रेंज 1400 किलोमेटर है इरान के मिसाइल हमले के भीसट खत्रे को देखते हुए अमेरिका और इसराइल ने युद्ध धस्तर पर रणनीती तयार की है सूतरों के मुताबिक अमेरिका और इसराइल में एक सीक्रेट डील हुई है जिसके तहट इसराइल फ्रंट पर रहकर इरान के अंदर हमले करेगा और अमेरिका इरान के अंदर ग्रिह युद्ध की आग भड़काएगा अमेरिका और इसराइल ने मिलकर इरान के खिलाफ इस टू फरंट वार की तैयारी पूरी कर ली है 10 अक्टूबर को देर रात इसराइली सेक्यूरेटी कैबिनेट की बैचक हुई इस सेक्यूरेटी कैबिनेट की बैचक में इरान पर हमलों के मुद्दों पर वोटिंग हुई पूरी कैबिनेट ने इरान पर हमले का समर्थन किया है इस बैठक को एरान पर हमलों से पहले अंतिम बैठक कहा जा रहा है संकेत साफ है कि इसराइल के प्लैन में अब कोई बदलाव नहीं होने वाला है इसराइल के रक्षा मंत्री योग गैलन्ट ने सबसे विनाशक संकेत दिये हैं गैलन्ट ने कहा है कि स्वर्गे के दौर खुल चुके हैं सही समया चुका है इस बयान का मतलब माना जा रहा है कि इसराइल इरान के परमालों सेयंत्रों पर हमले करने वाला है इसराइल ने ऐलान कर दिया है कि प्रॉक्से इरान के हाथ पैर है अब इने काटने के बज़ाए इनका सिर्क चलने का वक्त आ चुका है इसराइल के लिए सबसे बड़ा खत्रा है एरान क्योंकि एरान की वज़े से ही इसराइल को साथ फरंट पर जंग लड़नी पड़ रही है इसराइल को लिबनान गाजा पर्टी इराक वेस्ट बेंक सिरिया यमन और इरान से जंग लड़नी पड़ रही है इन सब का शक्ति किंद्र तहरान है और अगर तहरान को खत्म कर दिया गया तो इसराइल के इन दुश्मनों की ताकत अपने आप खत्म हो जाएगी अब देखना होगा इरान इसराइल पर पहले बड़ा हमला करता है या फिर इसराइल इरान का वही हाल करेगा जो गाजा और लिबनान का इस वक्त हो रहा है इस्राइल ने लेबनान के बार्जा में बहुत बड़ा हवाई हमला किया इडियाफ की एर्स्ट्राइक में कई बहु मन्जराय मारते जमी दोस हो गई तो बहुत दक्षणी लेबनान के नकौरा में भीशन लड़ाई चारी है दक्षणी लेबनान में तनात सायुक्त रास्ट की शांती सेना के हेड क्वार्डर पर भी हमला हुआ और यहां तनात एक जवान को भी कोली लगी वार जोन की तरह ही डरावना अपडेट इरान से आया है जहाई रान इस्वाइल ने एक नई तरह का हमला शुरू कर दिया है झाल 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 एक अक्तूबर को इरान ने जहां टार्गेट सेट किये थे वही पर 200 मिसाइले गिरी फटी और इस्वाइल धुआ धुआ हो गया लेकिन अब खामनेई के ओर पर मिसाइलें जिस लोकेशन पर हमला करेंगी इसकी कोई गैरंटी नहीं है क्योंकि बटन दबने के बाद इनी मिसाइलों को इसराइल कंट्रोल में लेकर टार्गेट सेट कर सकता है ये तो बिल्कुल ताज्जुब की बात है लेकिन याद करिए कि कैसे वेरूत में हिजबुल्ला लड़ाकों के पेजर फटने लगे थे कैसे उनके वाके टॉकी बंबन गए थे इसराइल इरान को भी उसी तरह दहला सकता है इसकी रिहलसल हो गई है इसराइल हमास और हिजबुल्ला के बाद तीसरे नमबर पर तहरान का दहलाना तै है इसराइल से दुश्मनी कितनी भारी पड़ती है यह गाजा इन तस्वीरों से समझी है यहाँ पर एर स्ट्राइक हुई है यह आप देख सकते हैं अभी लोग जो जखमी होए है उनको निकाला जा रहा है एक रिस्क्यू उपरेशन चलाया जा रहा है लगातार इसराइल की तरफ से हमले किये जाना है तो फिलाल यह जो आप इरिद गित देख रहे हैं यह रिलीफ इंड रिस्क्यू उपरेशन की टीमे हैं जो यहाँ पर अभी पहुची है अभी यह क्या पना मुश्किल है कि अंदर क्या हुआ है लेकिन यहाँ से यह है ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट शुकरवार रात से उठा जबालिया में बारूदी जलजला अब जाकर शान्त हुआ लेकिन इसकी चपेट में आकर 22 लोग बेमौत मारे गए नब्बे की जिंदगी दाउंपर लगी है इसराइल इसी तरह वेस्ट बैंक में हमास को बेहरहमी से फीट रहा है लेकिन राफ़ा में कासिम ब्रिगेट जोरदार पलटवार करने लगी है कासिम ब्रिगेट में इसराइल के दो टैंक और बुल्डोजर के चीथलो उड़ा दिये है अलजनैना इलाके में यासीन 105 अंटी आर्मर विस्पोटक गोले का इस्तमाल करके इसराइली सेना के दो मरकावा टैंक और एक D9 बुल्डोजर को बर्बाद किया गया है अलगी हमास और हिजबुल्ला दोनों को तहरान से आए अलर्ट ने सन कर दिया है एरान में 11 अक्तुबर को कुछ ऐसा हुआ जिससे एरान की मिसाईल लॉंच तो होगी लेकिन भटेगी वहाँ जहां नेतन याहू चाहेंगे इस बुल्ला के रॉकेट उड़ेंगे लेकिन भटेंगे वहाँ जहां इसराइल के आर्मी तैक करेगी हमास और हूती के हत्यारों का यही हाल होने वाला है इस्राइल के दुश्मन अब अपने ही हत्यारों से जलेंगे नेतर्याहू ने साइबर युद्ध शुरू कर दिया है इस्राइल हाइटेक लड़ाई से सभी दुश्मनों का सफाया करने जा रहा है पहले घजा, फिर बेरूद, और अब तहरान का नंबर इस्राइल के टार्गेट सेट है, टाइमिंग फिक्स है, तबाही का लेवल भी लॉक है एक एकर दुश्मनों का सफाया, शेहरों की बरबादी, दुश्मन ग्रुप की पूरी लीडर्शिप का खात्मा नेतर याहू ने हमास और हिजबुल्ला को जिस तरह कुचला है, उससे भी खौफनाक अंजाम इरान को भुगतना पड़ सकता है इसका ट्रेलर 11 अक्तूबर को इसराइल ने दिखा दिया है, शनिवार को इरान की वार्ल लाइफलाइन हैक कर दी गई थी इसराइल ने ऐसा कुच किया, जिस से तहराइल में पोहराम मच गया आधी रात को इसराइल वार्रूम ने ये मैसेच सोशल मीडिया पर पोस्ट कर तहराइन को ध्रेट से अलर्ट भी कर दिया है इरान में साइबर अटाक हुआ, इस अटाक के माइने क्या है गैरान में सब कुछ इसराइल कंट्रोल कर सकता है डीटेल डरावनी है इसराइल के दुश्मनों के लिए भैयानत जानेंगे नेतन याहू का मोस्ट पाउफुल वार प्लान 200 मिसाइल हमलों के बाद का पूरा ब्लूप्रेंट मगर वार जोन का ये विद्वनसक द्रिश्चे देखने चलिए हाइफा, गैलीली और लेबनान वाडर पर इसराइल की जमीन जल रही है देख सकते हैं तस्वीरों में की ये जो घर है वो पूरी तरह से उजड़ गया है और कुछ ऐसे मिसाइल और रॉकेट प्रोजेक्टाइल होते हैं जो बासिंदे जो यहां के हैं इसराइली उनके घरों तक पहुँच जाते हैं अब आप देखिए तस्वीर कि जो यहां पर मिसाइल गरी उसकी वज़ए से और यह सोलर सिस्टम पर रहा हुचे और भोर तक इसराइल को धुलसाथी रही जब हाइपा में रॉकेट फट रहेते तब बेरूत में भी बारूदी धमाके से धरती धररा रही थी बेरूत के आजमान में काला धुआ बारा अक्तूबर की सुबा तक उखता रहा इसराइल ने अन्दादू हमले के साथ लिबनान में हिजबुल्ला को 22 शेरों में डेथ वारेंट का इस्तिहार चापा है यह जो आप इरिद गरिद देख रहे हैं यह हर तरफ से तबाही है मैं दूसरे साइड से आपको दिखाने के कोश्च करूँगा यह आप देख सकते हैं यहां की गाड़ियां किस तरीके से बरबाद हुई है क्योंकि यहां पर लगातार इसराइल की तरफ से सिट्राइक्स की जा रही हैं और यहां पर इसराइल को लगा था कि हिजबुला के कमांडर इस एरिया में है और जहां पर भी उनको कोई इनफॉर्मिशन मिलती है वो उन ही इलाकों को बरबाद कर देते हैं और यह आप देख सकते हैं कि यह बिलकुल बड़े पैमाने पर यहां तबाही इस बुल्ला लड़ाकों को खाली करने के आदेश दिये हैं आईडिय अफ ने 22 इलाके खाली कर अलवली सागर की तरफ भाग जाने का फरमान सुनाया है दक्षणी लिबनान में इसराइल ने तूफानी हमले शुरू कर दिये हैं इसराइल ने लिबनान के माईसरा केसरवेन पर भीशन हमले किये हैं दक्षणी लिबनान के बारजा में भी आईडियेफ ने जंगी जेट से बेहसाब बंबरसा हैं उधर बेरूत में भी इसराइल बारूत की मात्रा कम नहीं पढ़ने दे रहा है इस बीद बेरूत में मारे गए हिजबुल्ला के टॉप कमांडर्स और इरान के कमांडर के शवो के शिनाख भी हो गई है इरान की इसलामिक रेवुलूशन गार्ड्स कॉप्स के टॉप कमांडर अबास निल फुरुशान की डेट बॉडी भी मिल गई है आयार जीसी कमांडर अबास की मौत नसर अल्ला पर हुए हमले में हुई थी कितनी तबाही हुई है यहां पर मैं यहां से दिखाने की कोशिश करूँगा आपको कि यहां पर रॉकेट गिरे हैं और रॉकेट की वज़ा से आप देख सकते हैं बिल्डिंग्स में यहाँ पर क्यात तबाही हुई है, सब कुछ बिखरा पड़ा है और कई लोगों की मौत हुई है इस हमले में और लगातार इसराइल की तरफ से रोकेट्स दागे जा रहे हैं और हिजबुल्ला की तरफ से भी अटाक किये जा रहे हैं बेरूत में भीशन मंबारी हो रही है और इस बीच एक बार फिर से इरान ने लिबनान के समर्थन की बात की है इरान के संसत के अध्यक्ष मुहमद बागेर बेरूत में हैं और इस्राइली हवाई हमलों से बचे खंड हरूं का दौरा कर रहे हैं बेरूत की बरबादी की तस्वीरे इरान के संसत के अध्यक्ष मुहमद बागेर गालिबफ ने भी महसूस की इरान दौरे पर पहुंचे गालिबफ ने बेरूत में उस जगा का दौरा किया जहां नसरल्ला मारा गया बारूदी खंडर के धेर को देख इरान के पूर्व सेनने कमांडर गालिबफ का खून खौल गया गालिबफ ने नसरल्ला की मौत की जगा से ऐलान किया है कि सुप्रीम लीडर खामनेई ने इसराइल की तबाही तक हिजबुला का युद्व में साथ देने का एलान किया है अपने बार्शन के बाद गालिबफ ने लिबनान के कारिवाहक पुर्धान मंतरी नजीब मिकाती से मुलाकात की है इस बैठक के बाद हिजबुला के मीडिया आफिसर हज मुहम्मद अफीफ ने ने नितनियाहू को डारेक्ट थमकी दी है अम्मद अपीफ ने नितनियाहू को डारेक्ट थमकी दिये हिजबुला और इरान की धमकिया एक तरफ है और दूसरी तरफ है इसराइल का नेक्स्ट अक्शन इसराइल ने साइबर अटैक की थ्रिलर अक्शन से तेहरान की टेंशन बढ़ा दिये इसराइल का साइबर हमला शुरू हो चुका है जो की हर गुजरते दिन बड़ा और विस्पोटक होता जाएगा इरान के साइबर स्पेस के पूर्फ सचिप फिरोजबादी ने इरान इंटरनाशनल के हवाले से दावा किया है कि इरान पर बहुत बड़ा साइबर हमला हुआ है साइबर अटैक के दाएरे में इरान हकूमत का हर महकमा आया है यहां तक कि इरान के न्यूकलिर साइट को भी साइबर अटैक से निशाना बनाये गया है साइबर अटैक की जद में इरान के बंदरगा, ट्रांस्पोर्ट, हिंदन सप्लाई सिस्टम तक आये है साइबर अटैक का असर तहरान से लेकर एरान के सभी बड़े शहरों में दिखाई देने लगा है साइबर अटैक के बाद एरान के सभी सीक्रेट उडा लिये गए है मतलब ये कि एरान के हतियारों का रिमोट कंट्रोल अब तेलवीब में है जिसे जब चाहे इस्राइल दबाएगा और इरान को देहलाएगा चाहेगी तहरान को कबाल खाने में बदलने का दम रखती है तकनीक के दम से जीते जाते हैं ईरान को भी ये पता है इसलिए साइबर अटैक के बाद इरान ने बड़े फैसले देने शुरू कर दिये है इरान के उड्डियन मंत्राले ने मुबाइल के लावा किसी भी इलेक्ट्रोनिक डिवाइस पर बैन लगा दिया है यानि प्लेन में पेजर और वाकी टॉकी जैसे इलेक्ट्रोनिक उपकरोनों पर पूरी तरह पाबंदी लगा दी गई है इस बुल्ला के पेजर और वाकी टॉकी को तेलवीब में बैट कर बम बनाकर उड़ाने का नमूना इसराइल पहले ही दिखा चुका है इसके बाद इरान के साइबर वर्ल्ड में सेंदमारी ने नेतन याहू की पावर को डबल कर दिया है इरान के सभी हत्यारों को हैक कर इसराइल इरान से बदला लेना शुरू कर सकता है इसराइल के हाथ अगर इरान की मिसाइल सिस्टम की चाबी होगी तो अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि युद्ध का नतीजा क्या होगा इसराइल से मिले जटके के बाद अमेरिका ने भी इरान पर करारा प्रहार किया है अमेरिका ने इरान पेट्रोलियम कारुबार से ढूड़े 6 संस्ताओं पर प्रतिबंद लगाया है अमेरिका ने इरान के 6 जहाजों को ब्लॉक्ट प्रॉपटी के रूप में पहचान भी की है इरान की 10 वित्ते संस्ताओं पर अमेरिका ने बैन लगाया है इनके सतना जहाज के कारोबार भी ठप कर दिये गए है इरान पर मैक्सिमम प्रेशर बना हुआ है इसराइल कभी भी एक अक्तूबर का बदला लेना शुरू कर सकता है अमेरिका इसी ताक में बैठा है कि इसराइल इरान को दहलाए और फिर सूपर पावर शिया आर्क पर अपना टोटल कंट्रोल जमा ले लेकिन इरान भी जुकने को तैयान नहीं इसराइल मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि इरान अपनी सेना लेबनान में उतार सकता है मुहम्मद बागेर गालिबफ की बेरूत विजिट को इसी वार प्लान का सिगनल बताया जा रहा है लेबनान में इरान के आने भर की देर है फिर आरपार का युद्ध शुरू होगा जिसमें सभी लिमिट क्रॉस होनी तैय है इसी के साथ स्पेशल रिपोर्ट में इतना ही नमस्कार